दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल नोटबोर्ड में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम business studies class 11 का जो syllabus है सेशन 2024 और 25 का वो देखने वाले हैं। तो Mid term exam का क्या syllabus होगा, annual exam का क्या syllabus होगा, पूरा मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और किस किस तरीके से जो आपके मार्क्स होंगे प्रैक्टिकल के यानी इंटरनल असेसमेंट के, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ज़रूर वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों देखते हैं Mid term exam का क्या syllabus है। तो आपको पता है कि business की दो बुक है, पार्ट ए और पार्ट बी। तो जो पार्ट ए है फाउंडेशन ऑफ business, इसमें जो यूनिट वन है evolution and fundamentals of business, और इसके जो नीचे टॉपिक्स लिखे हैं दोस्तों, ये टॉपिक्स आपको इस यूनिट से पढ़ने हैं और ये आपके Mid term में आ रहा है, ठीक है। फिर यूनिट टू है forms of business organisation, unit three public private and global enterprises, unit four business services और unit five emerging modes of business. ये जो पांच यूनिट्स हैं आपकी पार्ट ए वाली बुक से, ये दोस्तों आपका Mid term का syllabus है जो आपको तेरह सितंबर तक कंप्लीट करना है। फिर आपको इसका रिवीजन करना है, फिर आपका Mid term exam होगा, उसमें यही पांच चैप्टर आने वाले हैं, ठीक है। फिर Mid term exam खत्म होने के बाद आपको क्या क्या पढ़ना है वो देखते हैं। तो पहली बुक का दोस्तों जो लास्ट यूनिट है unit six social responsibility of business and business ethics, ये आपको Mid term के बाद पढ़ना है, ठीक है। अब आता है पार्ट बी जो है हमारी फाइनेंस एंड ट्रेड, उसमें unit seven source of business finance, unit eight small business and enterprises, unit nine internal trade, unit ten international trade. तो ये जो पांच चैप्टर्स मैंने आपको बताए, chapter number six part A का और ये सेवन से लेके टेन तक पार्ट बी के, ये आपको दोस्तों Mid term के बाद पढ़ना है। और ये जो टोटल दस चैप्टर है Mid term से पहले और बाद सबको मिला के, ये पूरे जो दस चैप्टर हैं दोस्तों आपको इकतीस जनवरी तक कंप्लीट करना है। फिर आपका जो है पीरियोडिक टेस्ट होगा उसमें syllabus पूरा आने वाला है। फिर आपका जो मेन एग्जाम है annual exam, उसमें भी ये कंप्लीट syllabus आने वाला है। और आपको दोस्तों प्रोजेक्ट भी बनाना होता है business में, तो उसकी भी अभी हम डिटेल्स देख लेंगे किस तरीके से वो जो है होने वाला है। तो ये है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आपको पता है कि दोस्तों आपका business का जो थ्योरी का एग्जाम होता है वो कितने का होता है, अस्सी नंबर का, और बाकी जो बीस नंबर है वो दोस्तों आपके किसके होते हैं, प्रैक्टिकल के या प्रोजेक्ट के होते हैं, ठीक है। उसी में तो जब आपको यहाँ पे देख रहे होंगे सबसे नीचे आपको दिख रहा है प्रोजेक्ट वर्क, यानी आपको एक प्रोजेक्ट बनाना होगा, वो उसकी वेटेज है बीस नंबर की। तो ऐसा नहीं खाली प्रोजेक्ट बनाने से होगा, आपको उस पर वेस्ट वाइवा होगा, टीचर कुछ भी पूछ सकते हैं, उन सब का जो ओवरऑल होता है वो बीस नंबर बनता है, ठीक है। बाकी जो अस्सी नंबर है वो आपका जो दोस्तों annual exam होगा अस्सी नंबर का, उसमें से नंबर आपके काउंट होंगे। अब एक एक करके बात कर लेते हैं कि कौन कौन से चैप्टर में से annual exam में किस किस कितने कितने नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो यूनिट वन और टू में से दोस्तों सोलह नंबर के क्वेश्चन आएंगे, थ्री और फोर में से चौदह नंबर के, फाइव और सिक्स में से दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे। यानी जो पार्ट ए वाली बुक है उसमें से टोटल चालीस नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं। अब आगे देखते हैं दोस्तों, सेवन और एट जो है यूनिट उसमें से बीस नंबर का आएगा, नाइन और टेन में से भी कितने का आएगा, बीस नंबर का आएगा। तो यानी कि पार्ट बी भी जो है चालीस नंबर की है और बीस नंबर मैंने आपको बताया प्रोजेक्ट के हैं। तो ये चीज़ आपको दोस्तों ध्यान रखनी है, पार्ट ए पार्ट बी दोनों चालीस चालीस नंबर के हैं। बाकी जो बीस नंबर बचते हैं सौ में से वो किसके, प्रोजेक्ट के हैं। प्रोजेक्ट में आपका वाइवा होगा, आपने प्रोजेक्ट कैसे बनाया ये सब टीचर आपसे पूछेगा। तो ये दोस्तों आपका business studies का syllabus था class 11 का। उम्मीद करता हूँ आपका अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है, कि Mid term में पाँच चैप्टर आ रहे हैं, Mid term के बाद आपको पाँच चैप्टर पढ़ने हैं, ठीक है। और जो आपका अगर वेटेज की बात करें तो Annual Exam में पार्ट ए चालीस नंबर का है, पार्ट बी चालीस नंबर का है और बीस नंबर का क्या है आपका प्रोजेक्ट है। तो ये दोस्तों आपका syllabus था business studies का। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको syllabus समझ आ गया होगा। आपसे फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी और सब्जेक्ट के syllabus के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.